सोच सोच के हो गए हो बोर कि आखिर में होटल में, रेस्टोरेंट में सांभर कैसे बनते हैं। तो बिल्कुल इजी रेसिपी है, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। एकदम सिंपल सी रेसिपी है जो कि आप एकदम होटल की तरह सांभर यहाँ बना के तैयार कर पाओगे। तो hello everyone, welcome back Khushi ki rasoi. So guys, आज हम बनाएँगे सांभर की रेसिपी। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले अरहर दाल को कुकर में धुल करके ले लिया है। फिर हम कद्दू डालेंगे, उसमें बैंगन डालेंगे और प्याज। और इसके बाद हम सांभर मसाला आधी कटोरी ऐड करेंगे, चम्मच से नापे छः चम्मच है। साथ में नमक, काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और पानी को ऐड करके कुकर में हमें चार से पाँच सीटी लगाना है। तो बहुत छोटी सी वीडियो में आज हम आपके लिए सांभर की रेसिपी लेकर के आए हैं, जो कि एकदम रेस्टोरेंट की तरह बनेगा। आप बिल्कुल अंदाज़ा ही नहीं पाओगे कि हमने घर में बना के तैयार किया है, अगर आप इस एक तरीके से बनाओगे तो। लेकिन बस एक चीज़ है कि इसमें आपको क्वांटिटी क्या चाहिए, कम या ज़्यादा, मैं उसको बता दे रही हूँ। इसमें सांभर मसाले की क्वांटिटी बराबर रखिएगा और साथ में ही आपको इमली का रस का क्वांटिटी बराबर रखना है। तो आपको मैं पहले दिखा देती हूँ, सीटी खुलने के बाद जब सांभर हमारा पक गया है तो कितनी अच्छी तरीके से पका हुआ है, आप देख पा रहे हो। तो अब हमें इसमें क्या करना है, इमली का रस डालना है। तो यहाँ पर हमने 200 ग्राम दाल ली हुई थी और उसी के साथ 100 ग्राम इमली का रस हमने बना लिया है। आप देख पा रहे हो, मैंने ऐड कर दिया इसे। और ऐड करने के बाद इसको अच्छी तरीके से चलाते हुए मिक्स कर लेना है। अब मिक्स करने के बाद क्या करना है कि देना है छौंका। तो छौंका देने के लिए सबसे पहले पैन लेंगे गर्म होने के लिए। पैन में डालेंगे थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। तो यहाँ रिफाइंड ऑयल का ही इस्तेमाल करिएगा, ये चीज़ बता दूँ, क्योंकि रेस्टोरेंट में रिफाइंड ऑयल का ही इस्तेमाल ज़्यादातर होता है। फिर उसके बाद कड़ी पत्ता, लाल मिर्च खड़ी हुई, फिर उसके बाद राई, छोटी राई डालना है। उसके बाद हींग डालना है, हींग थोड़ा ज़्यादा रखिएगा। और इसके बाद अच्छे से इसको चटकने देना है। चटकने के बाद इसको सांभर को कर देना है फ्राई। और फ्राई करने के बाद इसको गर्मा गर्म सांभर, चावल, इडली, डोसा किसी के भी साथ आप एंजॉय कर सकते हो। एकदम रेस्टोरेंट वाला टेस्ट आने वाला है। तो बताइएगा इस हमारी रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी पसंद आई हो तो फ्रेंड और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा और हमारी वीडियो को आगे बढ़ाते रहिएगा। चलिए मिलते हैं फिर से नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you, thanks for watching.